नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Darbar News और मैं आपके साथ ज्योति राघव। राजस्थान में जयपुर बंद और राजस्थान बंद का असर दिखना शुरू हो गया है, क्योंकि राजपूत करनी सेना के राजस्थान अध्यक्ष sukhdev singh gogamedi की जयपुर में दिन दहाड़े हत्या कर दी गई है। इसी के चलते पूरा राजपूत समाज आक्रोशित है। इस दौरान राजधानी जयपुर में प्रदेश और देश भर से राजपूत नेता पहुंचे। साथ ही आपको बता दें कि मैं बुधवार यानी कि आज जयपुर समेत पूरे राजस्थान को बंद करने का आह्वान किया है। हत्या मामले को लेकर सुबह सीकर जिला मुख्यालय स्थित रामलीला मैदान में राजपूत समाज सहित सर्व समाज के लोग बड़ी संख्या में एकत्र हुए। साथ ही sukhdev singh gogamedi की हत्या पर आक्रोश जताते हुए हत्या करने वाले आरोपियों को जल्द गिरफ्तार कर कड़ी सजा दिए जाने की मांग की है। आक्रोशित लोगों ने इस संबंध में पुलिस पर भी आरोप लगाते हुए कहा कि पुलिस की लापरवाही की वजह से sukhdev singh gogamedi की हत्या हुई है। वहीं आपको बता दें कि रामलीला मैदान एकत्र होने के बाद सभी युवा सीकर के बाजारों की ओर बंद करने निकल पड़े हैं। राजस्थान में sukhdev singh gogamedi हत्याकांड में एक बड़ा खुलासा हुआ है। पंजाब की बठिंडा जेल में बंद गैंगस्टर संपत नेहरा यानी कि गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई द्वारा इस हत्याकांड की साजिश रची गई है। पंजाब पुलिस से इस तरह की सूचना राजस्थान पुलिस को मिली है। राष्ट्रीय राजपूत करणी सेना के अध्यक्ष sukhdev singh gogamedi समेत दो लोगों की हत्या के बाद से आज राजस्थान में तनाव का माहौल बना हुआ है। प्रदेश भर में सर्व समाज समेत अन्य कई समाज के प्रतिनिधियों ने पूरे प्रदेश में बंद का आह्वान किया है। इस आह्वान का असर दिखना शुरू भी हो गया है। प्रदेश भर के अधिकतर जिलों में स्कूल कॉलेज बंद होने की सूचनाएं मिल रही है। बता दें कि स्कूली छात्रों के परिजनों को बंद का मैसेज देर रात को ही भेज दिया गया था। यहां तक कि कई स्कूलों में शिक्षकों तक को नहीं बुलाया गया है। इस बीच डीजीपी उमेश मिश्रा ने आज प्रदेश भर में जनता से शांति की अपील की है। साथ ही प्रदेश भर में पुलिस के तमाम एजेंसियों को अलर्ट कर दिया गया है। पूरे प्रदेश भर में अस्सी हजार से भी ज्यादा पुलिसकर्मी आज सड़कों पर ड्यूटी कर रहे हैं। इस बीच देर रात दो आरोपियों के अरेस्ट होने की जानकारी मिल रही है। डीजीपी के मुताबिक आरोपियों की तलाश के लिए पुलिस की ओर से सख्त नाकाबंदी कर संभावित ठिकानों पर दबिश दी जा रही है। उन्होंने लोगों से धैर्य और शांति बनाए रखे, रखने की अपील करते हैं। पुलिस को विशेष सतर्कता बरतने और सुरक्षा बढ़ाने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने बताया कि इस घटना की रोहित गोदारा गैंग ने जिम्मेदारी ली है। इसे ध्यान में रखते हुए पड़ोसी जिलों और बीकानेर संभाग में भी बदमाशों के संपर्क वाले लोगों को चिन्हित कर लगातार दबिश दी जा रही है। उन्होंने बताया कि पड़ोसी राज्य हरियाणा के पुलिस महानिदेशक से स्वयं बात कर उनसे सहयोग मांगा है। उन्होंने विश्वास व्यक्त किया है कि शीघ्र ही अपराधियों को गिरफ्तार करने में पुलिस टीम को सफलता मिलेगी। जनता दरबार में फिलहाल के लिए इतना ही। जल्द मिलते हैं और खबर के साथ देखते रहिए Janta Darbar News.